कोरोना कहर के बाद इंदौर विकास प्राधिकरण का बजट पेश कर दिया गया है, जहां इसे लेकर एक बैठक प्राधिकरण कार्यालय में आयोजित की गई, जिसमें शहर के विकास को लेकर बजट पेश किया गया। देखिए ये रिपोर्ट। IDA ऑफिस में आयोजित हुई बैठक में संभागायुक्त डॉक्टर पवन कुमार शर्मा, कलेक्टर मनीष सिंह और सीईओ विवेक श्रोत्रिय मौजूद रहे। बैठक में शहर के विकास को लेकर बजट पेश किया गया। बजट को लेकर जानकारी देते हुए संभागायुक्त पवन शर्मा ने बताया कि 5 साल में शहर को हम जिस रूप में देखना चाहते हैं उसे देखते हुए इस बजट का निर्माण किया गया है।
5 साल में हम सिटी को इस रूप में देखना चाहते हैं, उसको बैकग्राउंड में रखते हुए इस साल बजट का निर्माण किया गया है। जहां जो हमने उसमें रखे थे मास्टर प्लान के जो रोड्स हैं, मास्टर प्लान के जो रोड्स हमको उसमें कंस्ट्रक्ट करने हैं, वो रोड इसमें लिए गए हैं। जैसे MR9 वाला रोड है, MR4 का रोड है, MR12 है, RW2 है और RW3 है। ये रोड्स मेनली हमने मास्टर प्लान के लिए हैं। एक दूसरा फ्लाईओवर का एक महत्वाकांक्षी घोषणा है माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी की थी, तो इस बार हम जो 9 फ्लाईओवर हैं उनका फिजिबिलिटी स्टडी करा रहे हैं और जैसे जैसे वो फिजिबल स्टडी कंप्लीट होगी उसका निर्माण भी फिर किया जाएगा। ये है रेडिसन वाला, Bhanwarkuan, Vijaynagar, IT park, Musakhedi, Khajrana, MR9, Regal और उसके बाद अभी लवकुश, महूनाका और देपालपुर चौराहे। तो इनके फ्लाईओवर का फिजिबिलिटी स्टडी हमने प्राथमिकता पे लिया है। इस साल हमारी 5 जो TPS स्कीमें हैं लैंड पूलिंग एक्ट के तहत स्वीकृत होके आ गई हैं। TPS 1, 3, 4, 5 और 8, आप इनकी डिटेल्स प्राप्त कर सकते हैं। और 2 में अभी कुछ संशोधन होना है तो उनको भी इस बार लिया जाएगा। एक सुपर कॉरिडोर में बहुउद्देशीय खेल परिसर को लिया है। एक दो और महत्वाकांक्षी चीजें ली हैं कि जो हमारे रिहायशी प्लॉट है वो फ्री होल्ड उतनी मात्रा में नहीं हो पा रहे हैं। उससे क्या होता है कि व्यक्ति को हर कार्यालय में बार बार जाना पड़ता है अगर वो कंस्ट्रक्शन करना चाहता है। तो इस बार टारगेट लिया गया है कि हम रेजिडेंशियल वाले जो प्लॉट्स हैं उन रेजिडेंशियल वाले प्लॉट्स को फ्री होल्ड कर दें, तो व्यक्ति को कम कार्यालय जाना पड़ेगा और IDA भी एक तरह से समझ लीजिए IDA की तरफ से वो छुट्टी हो गई और व्यक्ति अपना कंस्ट्रक्शन आराम से कर सकता है, IDA की NOC की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जहां से व्यक्ति एक तरफ फ्री होगा, दूसरा उस फ्री होल्ड की जो राशि है वो IDA को एज ए इनकम प्राप्त होगी।
इसके साथ ही शहर में मेट्रो और केबल कार को लेकर भी बजट में आवश्यक निर्णय लिए गए, जिसे लेकर संभागायुक्त पवन शर्मा ने क्या कुछ कहा, जरा आप खुद ही सुनिए।
मैं पुनः बताना चाहूँगा, केबल पार के मेट्रो एक पूरा एक तरह से रिंग है अराउंड the city. उस रिंग में जो उसके विभिन्न विभिन्न रेलवे स्टेशन हैं उसको केबल कार से जोड़ा जाएगा।
फीडर सर्विस, वो बसों से भी जोड़ा जाएगा और फीडर सर्विस से जोड़ा जाएगा फॉर इस तरह से, ताकि ये चारों मोड एक दूसरे से जुड़ जाएंगे अल्टीमेटली। तो जब हम फाइनल काम करेंगे तो सारे के सारे मोड्स के कंसल्टेंट एक साथ मिलके फाइनलाइजेशन करेंगे। नहीं, अभी तो कंसल्टेंट नियुक्त होगा। कंसल्टेंट पहले फिजिबिलिटी स्टडी करेगा। फिजिबिलिटी स्टडी जब होगी उसके बाद ये तय होगा कि ये फिजिबल रूट्स हैं और इसमें ये पॉसिबल एक्सपेंडिचर्स हैं। फिर टेंडरिंग होगी। जब टेंडरिंग होगी तो उसमें एक बहुत बड़ी राशि लगेगी। देखिए, हमने चर्चा किया है दोनों चीज़ें कि थोड़ी पेंडिंग चीज़ें हैं, बट उसका स्विमिंग पूल का भी कार्य इस बार बजट में हम रख रहे हैं और शहीद पार्क का भी डेवलपमेंट रख रहे हैं। कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी पूरा।
कुल मिलाकर देखा जाए तो इंदौर के विकास को गति देने के लिए तैयार किए गए इस बजट पर कितनी जल्द काम शुरू होता है यह तो आने वाला वक्त ही बताएगा। Bureau report, MP news, Indore.